Hello everyone, let's start continue our uh, exercise 2.2 with question number 11 and the statement of question number 11 is the present age of Shasha and Manisha are in the ratio 4 ratio 5. 8 years from now the, the ratio of their ages will be 5 ratio 6. Find their present age. Question में हमें ये बताया है कि शशा और मनीषा की जो प्रेजेंट एज है उसका रेशियो है फोर रेशियो फाइव। अभी से आठ साल बाद यानी एट ईयर्स के बाद में उनके एजेस का रेशियो हो जाता है फाइव रेशियो सिक्स। तो हमें उनकी प्रेजेंट एज है क्या है वो फाइंड आउट करनी है। तो हम सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। Let the present age, let the present age of Shasha is equal to four x, क्योंकि ये क्वेश्चन में दिया हुआ है कि उनका एज का रेशियो क्या है four ratio five. Same let the present age of Manisha, Manisha की प्रेजेंट एज हो जाएगी is equal to five x. अब हम लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्योंकि क्वेश्चन में क्या कह रहा है वो कि आफ्टर, अभी से हमें एट साल के बाद में आफ्टर प्रेजेंट एट ईयर्स अगर हमें अगो दिया होता क्वेश्चन में तो हम जो, जो एज जो ईयर्स होते हैं वो माइनस करते हैं। अभी हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है आफ्टर ये आफ्टर एट ईयर्स, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, दोनों के रेश दोनों के एजेस में एट एट प्लस करेंगे हम। तो रेशियो हमें क्या दे रखा है एट ईयर्स के बाद में फोर एक्स अपॉन में फाइव एक्स। फोर एक्स है हमारे पास शशा की एज और फाइव एक्स है हमारे पास मनीषा की एज, दोनों में एट प्लस करना है क्योंकि आफ्टर एट ईयर्स दिया हुआ है। इज इक्वल टू उन दोनों की एज का रेशियो क्या हो जाता है फाइव अपॉन सिक्स। तो सेम इक्वेशन में फिर से हमारे पास फ्रैक्शन में इक्वेशन आ गई है, तो हम सेम मेथड यूज़ करेंगे, हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यूज़ करेंगे। सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे फोर एक्स प्लस में एट से is equal to five multiply हो जाएगा फाइव एक्स प्लस में एट से। जब सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आएगा ट्वेंटी फोर एक्स प्लस का साइन कंटिन्यू, एट को जब हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा forty eight is equal to five को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आएगा twenty five x plus five को एट से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आएगा फोर्टी। अब हम इक्वेशन को सेम हमारे पास L H S R H S दोनों आ गई हैं। अब हमें क्या करना है, हम एक तरफ कांस्टेंट टर्म्स को करेंगे और एक तरफ वेरिएबल टर्म्स को। फोर्टी एट ऑलरेडी है एल एच एस में तो फोर्टी आर एच एस से आएगा माइनस का हो जाएगा is equal to twenty five x already R H S में है, twenty four L H S से जाएगा तो वो माइनस का हो जाएगा। यहाँ से आपके पास एक्स की वैल्यू क्या आ गई है एट। इसको सोल्व करेंगे क्योंकि फोर्टी एट में से फोर्टी माइनस करोगे तो एट आएगा, यानी आपके पास x की वैल्यू क्या आ गई है एट आ गई है। अब हम हमें क्वेश्चन में पूछा था कि प्रेजेंट एज हमें निकालनी है मनीषा और, और शशा की, तो प्रेजेंट एज of present age of Shasha. आपने क्या लिया था, शशा की प्रेजेंट एज हमने फोर एक्स ली थी, फोर इंटू एक्स हमारे पास क्या निकल के आया एट। इट मीन्स शशा की प्रेजेंट एज क्या है थर्टी टू ईयर्स। क्या है हमारे पास thirty two years. Same present age of Manisha, हमने क्या लिया था मनीषा की present age is equal to five x. क्या लिया था हमने फाइव एक्स लिया था उसको। तो अब हम इसमें भी सेम वही मेथड यूज़ करेंगे, फाइव इंटू में एट, क्योंकि एक्स की वैल्यू हमारे पास एट है, इसकी एज क्या आ जाएगी फोर ईयर्स। क्या आ गई हमारे पास फोर ईयर्स। तो मनीषा की age four forty sorry forty eight forty years है और शशा की एज आई है thirty two years. Now come to question number twelve and the statement is if one side of a square is increased by 5 meter and the other side is reduced by 5 meter, a rectangle is formed whose perimeter is 30 meter. Find the side of original square. Question में हमें क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन में पहले उसने हमें स्क्वायर दिया है, जस्ट लाइक दिस उसने स्क्वायर दिया है और उसने बोला है कि स्क्वायर की साइड, हमें पता है कि स्क्वायर में सारी साइड्स इक्वल होती हैं, लेकिन स्क्वायर में एक साइड क्या हुई है, फाइव इंक्रीज हुई है, प्लस फाइव हुई है, और दूसरी वाली साइड जो है वो क्या हुई है, दूसरी वाली साइड क्या हुई है, माइनस फाइव हुई है। तो हमें अगर हम ऐसा करते हैं क्वेश्चन में तो हमारे पास ये अगर प्लस फाइव करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये एक रेक्टेंगल की शेप ले लेगा। अब हमारे पास स्क्वायर ना रह के ये डाटा किसका आ चुका है, एक रेक्टेंगल का आ चुका है। इट मीन्स जो साइड होगी स्क्वायर की वन साइड तो रेक्टेंगल की लेंथ बन जाएगी और दूसरी साइड हमारे पास क्या बन जाएगी, उसकी ब्रेड्थ बन जाएगी क्वेश्चन में। और फिर हम इसमें क्योंकि हमें हमारे पास रेक्टेंगल का पैरामीटर गिवन है तो रेक्टेंगल के पैरामीटर के डायमेंशन से हम लेंथ और ब्रेड्थ निकालेंगे और फिर हम ओरिजिनल स्क्वायर की जो, अ, साइड है वो निकाल पाएँगे। तो हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हम सबसे पहले ये लिखेंगे क्वेश्चन में कि let the side of square, side of square is equal to x, x given है, एक्स मीटर, क्योंकि हम यूनिट जरूर लगाएँगे। उसके बाद में अभी क्वेश्चन में अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कह रहा है, according to question one side of square, एक साइड स्क्वायर के, इट मीन्स ये हो जाएगी length of rectangle, length of rectangle यहाँ से क्या आ गई हमारे पास, जो साइड स्क्वायर की थी वो फाइव इंक्रीज हुई है, यानी एक्स थी साइड की स्क्वायर हमने ली है और उसमें हम क्या करेंगे फाइव इंक्रीज कर देंगे। अब सेम वैसे ही ब्रेड्थ, ब्रेड्थ जो breadth of rectangle is equal to जो स्क्वायर की साइड थी यानी एक्स वो फाइव रिड्यूस हुई है, माइनस फाइव हो जाएगा। अब हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, हमारे पास क्वेश्चन में पैरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल गिवन है। Perimeter Is equal to perimeter इस क्वेश्चन में हमें कितना दिया हुआ है, थर्टी मीटर। तो सेम हम सब, आप सभी को पता है कि पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है two into L plus B. Perimeter की जगह, पी की जगह पे, पी से हम पेरीमीटर को डिनोट कर रहे हैं, तो पी की जगह पे हमारे पास जो डाटा गिवन है हम वो लिखेंगे। इट मीन्स पी की जगह पे हम थर्टी रखेंगे, is equal to two into two into length को मैंने माना है एक्स प्लस फाइव प्लस में ब्रेड्थ को मैंने माना है एक्स माइनस फाइव। अब यहाँ से हम सॉल्व करेंगे, एल एच एस में सेम थर्टी रहेगा, टू इंटू ब्रैकेट के अंदर हम सॉल्व करेंगे, प्लस के फाइव से माइनस का फाइव कैंसिल हो जाएगा, तो अंदर बच गया हमारे पास टू, टू एक्स। टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, थर्टी इज इक्वल टू हमारे पास आएगा फोर एक्स। और जब यहाँ से हम किसकी, हमारे पास हम इजीली एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी, एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा थर्टी अपॉन में फोर। अब हम टू के टेबल से इसको रिड्यूस करेंगे, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, देन टेन बचेगा, टू फाइव जा टेन। इट मीन्स एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आई आपके पास फिफ्टीन अपॉन में टू। इसको आगे हम डेसिमल फॉर्म में करेंगे, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन पॉइंट टू फाइव जा टेन। इट मीन्स जो आपके पास एक्स की वैल्यू आई है वो क्या आई है, सेवन पॉइंट फाइव मीटर। और क्वेश्चन में भी हमें यही पूछा था कि हमें जो एक्चुअल स्क्वायर था उसकी साइड निकालनी है। So side of square is equal to seven point five metre. Now come to question number thirteen. And the statement is the length of a rectangle exceeds its breadth by 6 meter. If its perimeter is 44 meter, find its dimension. यानी क्वेश्चन में हमें कहा गया है सपोज ये हमारे पास एक रेक्टेंगल है, तो इसकी जो लेंथ है वो ब्रेड्थ से सिक्स मीटर एक्सीड हुई। सपोज हम ब्रेड्थ को एक्स मान लेते हैं तो हमारे पास लेंथ आ जाएगी एक्स प्लस सिक्स। और इस, इस, इस रेक्टेंगल का हमारे पास पेरीमीटर गिवन है, पी की वैल्यू हमारे पास कितना दे रखा है फोर्टी फोर मीटर। और क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि आपको लेंथ निकालनी है एंड ब्रेड्थ निकालनी है। तो लेट्स स्टार्ट आवर क्वेश्चन। सबसे पहले हम लिखेंगे let length, sorry let breadth is equal to x metre, therefore length आपकी क्या हो जाएगी, जैसा क्वेश्चन में गिवन है आपको कि लेंथ जो है ब्रेड्थ से सिक्स ज़्यादा है यानी एक्स प्लस सिक्स मीटर। अब पेरीमीटर आपको गिवन है फोर्टी फोर मीटर, पी से मैं यहाँ पे पेरीमीटर को रिप्रेजेंट कर रही हूँ। अब सिंपल हमें इक्वेशन को सॉल्व करना है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। आप सभी को पता है, मैंने पिछले क्वेश्चन में भी आपको बताया था कि जो पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल होता है उसका फॉर्मूला होता है P is equal to two into L plus B.
पेरीमीटर की जगह पे हम 44 रखेंगे is equal to two into में लेंथ आपने क्या ली है एक्स प्लस सिक्स, ब्रेड्थ आपकी कंटिन्यू प्लस में एक्स मानी है आपने। अब सिंपल हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ इक्वेशन को सॉल्व करके करते रहना है और एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। 44 is equal to two into bracket के अंदर सोल्व करेंगे, एक्स और एक्स को जब हम प्लस करेंगे हमारे पास आएगा टू एक्स प्लस में सिक्स। फोर्टी फोर, फोर्टी फोर हमारे पास गिवन है एल एच एस में, तो आर एच एस में टू हमारे पास मल्टीप्लिकेशन में है। इक्वेशन को थोड़ा सा शॉर्ट करने के लिए हम इस टू को डिवीजन में ले आएंगे, is equal to R H S में हो जाएगा टू एक्स प्लस में सिक्स। इसको रिड्यूस करेंगे, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर। तो अब हमारे पास इक्वेशन क्या आ गई है, twenty two is equal to two x plus six. Six हमारे पास अगर हम उसको एल एच एस में लेके आएंगे तो वो क्या हो जाएगा माइनस, यानी ट्वेंटी टू माइनस में six is equal to two x. और ट्वेंटी टू में से सिक्स माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा sixteen is equal to two x. Same two x की वैल्यू आप फाइंड आउट करोगे तो एक्स हो जाएगा आपका सिक्सटीन अपॉन में टू, टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन। और इसी से एक्स की वैल्यू आपके पास एट आ गई है, यानी आपने ब्रेड्थ ऑफ रेक्टेंगल को क्या माना था, एक्स माना था। इट मीन्स ये हो गई आपके पास एट मीटर। सेम लेंथ के डायमेंशंस आपने क्या लिए थे, x plus six, it means eight plus six, eight में सिक्स प्लस करेंगे तो आपके पास आएगा फोर्टीन मीटर। इट मीन्स हमने क्वेश्चन में क्या निकालना था, लेंथ भी निकालनी थी, ब्रेड्थ निकालनी थी, दोनों की वैल्यू फाइंड आउट हो चुकी है। ब्रेड्थ एट मीटर आई है और यहाँ से आपकी लेंथ फोर्टीन मीटर आई है।